गेहूं की कीमत आस्मान चुने के कारण आटे के दाम 35-37 प्रतिकी लोग पहुँच गए हैं नया गेहूं एप्रिल में आता है और अभी दाम और बढ़ने के आसार बताए गए हैं केंदे सरकार ने 2022-23 में गेहूं का समर्थन मुल्याद 2015 पर प्रतिक विंचर रखा है जबकि बाजार में गेहूं 2800 पर प्रतिक विंचर मिल रहा है दरसल रूस और युक्रेन पूरे विश्व में करीब 40 विसद गेहूं की सप्लाई करते हैं रूस युक्रेन युद के कारण युक्रेन का गेहूं बहार नहीं निकल पा रहा और उधर रूस में लगे प्रतिबंद के कारण रूस भी अपना गेहूं नहीं भेज पा रहा भारे सरकार ने गेहूं के निर्यात पर कोई प्रतिबंद नहीं लगाया था इस कारण देश का कई हजार मिच्ट्रिक टन गेहूं बहार चला गया जब सरकार ने प्रतिबन लगाया तो कम्पनियों ने आटा निर्यात करना शुरू कर दिया अब सरकार ने आटे के निर्यात पर भी प्रतिबन लगा दिया और पिछले वर्ष गेहु की पैदावार भी कम रही थी इस कारण गेहु के दामों में भडोतरी हो रही है वहीं हल्दवानी मंडी में 2800 रुपे प्रतिक्विंचल पर भी गेहूं मिलना मुश्किल हो रहा है इसलिए उधम सिंग नगर की मंडियों से गेहूं मंगाया जा रहा है और इसके दाम 2700 से 2800 रुपे प्रतिक्विंचल जा पहुंचे हैं जिसके कारण खुले बजार में आटा 35 रुपे से लेकर 37 रुपे प्रतिकिलो बीक रहा है और अभी उमीद की जा रही है कि आटे के दाम और बढ़ सकते हैं वियपारियों का कहना है कि निर्यात होने के कारण भारत में प्रयाप मात्रा में गेहूं नहीं बचा है जिन वियपारियों के पास गेहूं है वो भी अपने गोदामों से बाहर नहीं निकाल रहे गेहूं की जमाखोरी हो रही है और इस कारण उन्हें 28 रुपे प्रतिकुंटल में आटा मिल रहा है वहीं दूसरी और केंदर सरकार ने राशन कार्ड धारकों को दिये जा रहे गेहूं में भी कटोती कर दी है मुफ्त राशन में भी गेहूं नहीं मिल रहा पीले कारण पर गेहूं के बदले चावल दिया जा रहा है इस कारण बाजार में आटे की डिमांड बड़ी है डिमांड के हिसाब से गेहूं नहीं मिल पा रहा और जो गेहूं मिल रहा है उसके दाम MSP से काफी उपर है Bureau Report Market Times TV